दोस्तों जो यहाँ पर U P police computer operator grade A या फिर प्रोग्रामर वगैरह के जो फॉर्म आए हैं, अगर आप भी इसके लिए आवेदन वगैरह कर रहे हैं और यहाँ पर आपको फोटो, सिग्नेचर और जो दूसरे डॉक्यूमेंट जैसे कि यहाँ पर टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, मूल निवासी और जाति प्रमाण पत्र वगैरह अपलोड हो रहा है, इनका साइज वगैरह अपलोड करने में, इनको डिजी लॉकर से फैच वगैरह करने में, यानी कि डिजी लॉकर से लिंक वगैरह करने में, या फिर इनको अपलोड करने से रिलेटेड कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो इस वीडियो में आपको पूरा सॉल्यूशन मिलने वाला है। तो वीडियो शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखेगा। और दोस्तों चैनल पर अगर पहली बार आए तो फटाफट कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी जॉब्स और वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी अपडेट्स वगैरह मिलती रहे। अब दोस्तों अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह करते हैं तो आपके काम के लिए एक बहुत ही मस्त ऐप है मेरे पास, मतलब अमेज़न या फिर फ्लिपकार्ट से अगर आप कोई भी बुक वगैरह बाई कर रहे हैं या फिर कोई भी प्रोडक्ट वगैरह बाई कर रहे हैं या फिर किसी दूसरी जगह पे से भी आप कोई भी चीज बाई करते हैं, इसमें काफी सारे और भी ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर साइड में नजर आ रहा है। तो मान लीजिए मुझे अमेज़न से कोई बुक वगैरह बाई करनी है, मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा earn up to five percent reward वाले ऑप्शन पर। इसके बाद अगर आप वापस से यहाँ पर earn up to five percent reward वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में या फिर ब्राउजर में, अगर आप अमेज़न ऐप नहीं चलाते तो ब्राउजर में डायरेक्ट अमेज़न ओपन हो जाएगा। अगर आप ऐप वगैरह चला रहे हैं अमेज़न का तो ऐप में खुल जाएगा। यहाँ से आप जो भी बुक वगैरह बाई करना चाहते हैं उसको सर्च कर लीजिए। जैसे मान लीजिए मुझे मैकबुक बाई करना है, मैं इस पर क्लिक कर दूंगा और सिंपली आपको प्रोडक्ट को ऐड टू कार्ट करके बाई वगैरह कर लेना है। जो भी प्रोसेस से आप पहले बाई करते थे वही प्रोसेस आपको करनी है। जिस रेट में आपको पहले प्रोडक्ट पड़ता था उसी रेट में आपको अभी भी प्रोडक्ट पड़ेगा। बस होगा क्या दोस्तों, जब आप इस ऐप पर वापस आएंगे, जैसे कि यहाँ पर सबसे नीचे प्रोफाइल वाला ऑप्शन है राइट में, इस पर जब आप क्लिक करेंगे माई अर्निंग दिखाएगा, यहाँ पर यहाँ पर माई ऑर्डर्स दिखाएगा। तो यहाँ पर जैसे ही आपको नजर आ रहा है कमीशन इसमें मेरे पास आ रहा है, जो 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 प्रोडक्ट मैं खरीदता हूँ, यहाँ पर मैंने होस्टिंगर से होस्टिंग वगैरह बाई की थी तो उसका तेरह सौ पचहत्तर रुपये कमीशन आया पाँच हज़ार रुपये में, मतलब पाँच हज़ार की होस्टिंग थी उसमें तेरह सौ रुपये मुझे कमीशन वगैरह मिल गया। और जितने भी प्रोडक्ट मैं बाई करता हूँ उसका भी मुझे कमीशन वगैरह मिलता है। तो आप चाहें तो इसे आपको डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, उस लिंक से अगर आप रजिस्टर करेंगे अभी तो आपको इस पर और एक्स्ट्रा डिस्काउंट वगैरह मिल जाएगा। तो फटाफट से रजिस्टर कर लीजिए अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग वगैरह करते हैं तो। अब जैसे यहाँ पर आपको नजर आ रहा है दोस्तों, मैं डायरेक्ट उसी पेज पर आ गया हूँ जहाँ पर आपको ये सभी ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे, मतलब जो भी आपको डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करने हैं वो सभी इसी पेज पर आपको अपलोड करने हैं। बस इसकी जगह आपको हो सकता है यहाँ पर एक बटन मिल रहा हो जिसके थ्रू आप डिजी लॉकर को लिंक कर सकते हैं अपनी इस वाली आईडी से और आपके सभी डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड हो जाएंगे। ज़्यादातर मतलब ज़्यादातर सभी चीज़ें अपलोड हो जाती है, कुछ डॉक्यूमेंट हो सकता है वहाँ पर नहीं डले हो डिजी लॉकर वगैरह में तो वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली फैच होकर नहीं आएंगे। अब डिजी लॉकर से लिंक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो आपको डिजी लॉकर पर अकाउंट वगैरह बनाना पड़ेगा। तो इसके लिए काफ़ी सारी ऑलरेडी वीडियो डली हुई है यूट्यूब पर। अगर आपको फिर भी उनको देखकर कोई प्रॉब्लम वगैरह आ रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। उसके बाद डिजी लॉकर पर जब आप अकाउंट बना लें तो आपको सभी डॉक्यूमेंट एक एक करके सर्च कर लेने हैं। डिजी लॉकर में ऑप्शन आता है तो आपके सभी डॉक्यूमेंट वहां पर फैच होकर आ जाएंगे। जब आप एक बार सभी Documents को फैच कर लें उसके बाद आप इस वाली बटन पर जो यहाँ पर आपको बटन नजर आई उस पर आपको क्लिक कर देना है। वहां पर आपका आईडी और पासवर्ड मांगा जाएगा डिजी लॉकर का, उसमें आपको डाल देना है। फिर आपको कुछ परमिशन वगैरह देनी पड़ेंगी और जो जो Documents आपको वहां पर ले, लेने हैं वो आपको वहां पर टिक लगाने के ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आपकी मतलब ये पुलिस वाली जो आईडी है वो आपके सभी Documents को यहाँ पर फैच करके ले आएगी, जो जो डॉक्यूमेंट आपके उस पर अवेलेबल होंगे। अब कई बार कई कैंडिडेट के डॉक्यूमेंट उसमें अवेलेबल नहीं होते हैं तो वो यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। या फिर कई लोगों को ये लगता है कि उनके डॉक्यूमेंट उसमें गलत आ रहे हैं, मतलब पुराना वाला डाटाबेस आ रहा है लेकिन यहाँ पर हमें नया वाला अपलोड करना है, तो उसके लिए आप यहाँ पर मैनुअली अपलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जब आप आएंगे तो इसमें आपको फोटो अपलोड करने का ऑप्शन दिखाई देगा, जिसका साइज यहाँ पर बीस से पचास के बी के बीच में बताया गया है। मतलब फोटो आपको यहाँ पर बीस से पचास के बी में बनाकर अपलोड करनी है। सिग्नेचर आपको पाँच से बीस के बी के बनाकर अपलोड करने हैं। नीचे आपको यहाँ पर टेंथ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, यहाँ पर ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट अपलोड करना है। अब कई लोग बोलते हैं भैया हमें तो सर्टिफिकेट मिला ही नहीं, हमारे पास तो सिर्फ Marksheet मिली है। तो आप यहाँ पर Marksheet भी अपलोड कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ उसी केस में Marksheet आपको अपलोड करनी है जब आपको सर्टिफिकेट नहीं मिला है। जितने भी नए कैंडिडेट होते हैं उनको सर्टिफिकेट वगैरह नहीं दिया जा रहा है, उनकी Marksheet के ऊपर ही Marksheet कम सर्टिफिकेट वगैरह लिख कर आ जाता है। तो समझ जाइए कि आपको सर्टिफिकेट अलग से नहीं मिला है, तो आपको यहाँ पर Marksheet ही अपलोड करनी पड़ेगी। नीचे अगर आप यू पी के निवासी हैं तो यहाँ पर आपको जाति प्रमाण पत्र अपलोड करने का ऑप्शन नजर आएगा, अगर आप S C, S T, O B C या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में आते हैं तो। इसके नीचे आपको मूल निवासी अपलोड करने का ऑप्शन नजर आएगा। ये दोनों ऑप्शन दोस्तों आपको तभी नजर आएंगे जब आप यू पी के निवासी होंगे और अगर आप किसी जाति के मतलब कैटेगरी वगैरह को सेलेक्ट कर रहे होंगे। अगर आप अदर स्टेट के होंगे तो ये दोनों ऑप्शन आपको नजर नहीं आएंगे। अब आपने एक चीज यहाँ पर नोट करी होगी दोस्तों, जितने भी Documents हैं जैसे कि आपका सर्टिफिकेट हुआ टेंथ ट्वेल्थ का और आपका मूल निवासी हुआ और जाति प्रमाण पत्र हुआ, सभी का साइज यहाँ पर सेम बताया गया है। बीस से सौ के बी के बीच में आपको सभी डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करने हैं। तो मैं इसके लिए एक फाइल को मतलब साइज वगैरह सेट करके आपको बता दूं किस तरीके से आपको इनका साइज वगैरह सेट करना है और अपलोड करना है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं फोटो के रिलेटेड इंस्ट्रक्शंस की, क्या जानकारी दे रखी है इसके नोटिफिकेशन में, वो मैं आपको बता देता हूँ। और सिग्नेचर के लिए कुछ एग्जांपल वगैरह भी दे देता हूँ, क्योंकि कई बार गलत तरीके से अगर आप फोटो साइन अपलोड कर देते हैं तो वो साइन आपके या फिर फोटो वगैरह आपकी रिजेक्ट हो जाती है और फॉर्म उसी चक्कर में आपका रिजेक्ट हो सकता है। तो इसके लिए दोस्तों हम आ गए इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, जैसे कि आपको नजर आ रहा है। अब इसी के पेज नंबर बारह पर जब आप आएंगे तो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। सबसे पहले तो साइज वगैरह ही दे रखा है, तो वो हमने पहले ही आपको बता दिया है। यहाँ पर डायमेंशन भी दे रखे हैं, तो उसकी आपको कोई ज्यादा जरूरत नहीं है, क्योंकि डायमेंशन की वजह से दोस्तों इसका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होता है। नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है चेहरा बिल्कुल आपका साफ होना चाहिए, फोटो में कोई भी परछाई वगैरह नहीं होनी चाहिए और फोटो छह महीने के अंदर लिया होना चाहिए। उस पर नाम डेट डालना कोई भी कंपलसरी नहीं है, तो लोगों को परेशान नहीं होना है किसी बच्चे को कि भैया मैंने नाम डेट वगैरह नहीं डाला, मेरा फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा। नाम डेट कोई डालना कंपलसरी नहीं है, बस फोटो जो भी आप यहाँ पर अपलोड करें वो नई फोटो होनी चाहिए। नहीं तो कई बार ऐसा हो जाता है जब लोग एग्जाम देने जाते हैं तो वहाँ पर वो पहचान में ही नहीं आते कि इसी बच्चे ने फॉर्म भरा था कि किसी दूसरे ने फॉर्म भरा था। इसके बाद जो भी फोटो आप खिंचवाएं उसमें कोशिश करिएगा दोस्तों व्हाइट कलर का बैकग्राउंड हो, मतलब बैकग्राउंड हो व्हाइट कलर हो या फिर हल्का कोई भी कलर हो, तो फोटो आपकी कभी रिजेक्ट नहीं होगी। चेहरा वगैरह बिल्कुल साफ नजर आना चाहिए, दोनों कान बिल्कुल साफ नजर आने चाहिए। अगर आप कोई चश्मा लगाते हैं, नजर वाला चश्मा, तो कोशिश ये करिएगा कि उसके जो लेंसेज होते हैं उस पर कोई भी फ्लैश नहीं आए कैमरे का, नहीं तो उसकी वजह से आंखें नजर नहीं आती, तो आपका फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट हो सकता है। कोई भी टोपी या फिर मुफलर वगैरह लगाकर आपको फोटो यहाँ पर नहीं खिंचानी, नहीं तो फोटो आपकी हंड्रेड परसेंट रिजेक्ट हो जाएगी। अब जैसे यहाँ पर आपको नजर आ रहा है दोस्तों, इस तरीके की आपको फोटो अपलोड करनी है। बैकग्राउंड इसमें व्हाइट है, दोनों कान वगैरह साफ नजर आने चाहिए, कुछ भी चश्मा टोपी वगैरह इसने नहीं लगा रखी है। अगर आप इस तरीके की फोटो अपलोड करेंगे तो आपकी फोटो कभी रिजेक्ट नहीं होगी। इसके बाद दोस्तों सिग्नेचर की अगर मैं बात करूँ तो सिग्नेचर कोशिश करिएगा आप व्हाइट पेपर पर, बिना लाइन वाले पेपर पर आपको साइन करने हैं और साइन आप कैपिटल लेटर में ना करें इस तरीके से। अगर आप इस तरीके से साइन कर देंगे तो साइन आपके रिजेक्ट हो सकते हैं। आप साइन नॉर्मल हैंड राइटिंग में करें मतलब जिस तरीके से आप नॉर्मल साइन करते हैं, अगर आप कैपिटल लेटर में साइन करते हैं तो साइन आपके कोई भी कॉपी कर सकता है, तो इस वजह से वो साइन रिजेक्ट हो जाते हैं। अगर आप नॉर्मल हैंड राइटिंग को इस तरीके से साइन करेंगे तो आपके साइन कभी रिजेक्ट नहीं होंगे। बिना लाइन वाला पेपर आपको लेना है, व्हाइट पेपर। अगर आप हिंदी में भी साइन कर देते हैं तो कोई आपको प्रॉब्लम वगैरह नहीं आएगी। अब दोस्तों हम आ जाते हैं फॉर्म जानकारी डॉट कॉम पर। क्यों आ जाते हैं? क्योंकि इस वेबसाइट के थ्रू आप किसी भी डॉक्यूमेंट का साइज वगैरह सेट कर सकते हैं, उसके पिक्सल्स वगैरह सेट कर सकते हैं, और ये फ्री टूल इसमें अवेलेबल है, आपको कोई भी इसमें प्रॉब्लम वगैरह नहीं आएगी। चाहे आप मोबाइल से भी ये प्रोसेस कर रहे हैं तो भी आप इस वेबसाइट के थ्रू कर सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर यूजफुल फाइल्स वाला आपको ऑप्शन नजर आएगा। इसमें आपको जाना है ऑनलाइन टूल्स वाले ऑप्शन में। यहाँ पर आपको मैनुअल इमेज रिसाइज वाला ऑप्शन नजर आएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको फोटो सेलेक्ट करनी है जिस फोटो को आपको अपलोड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर ये वाली फोटो मुझे अपलोड करनी है तो मैं इसको सेलेक्ट करके ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको दोस्तों पिक्सल्स का ऑप्शन नजर आएगा, इसमें आपको पिक्सल्स ही रहने देना है। नीचे आपको फोटो का साइज लिखकर आएगा। तो आप देख रहे हैं मेरी फोटो का साइज यहाँ पर सही है, बीस से पचास के बी के बीच में आपको फोटो का साइज होना चाहिए। तो मेरी फोटो का साइज तो सही है, लेकिन हो सकता है आप जो यहाँ पर फोटो अपलोड कर रहे हैं उसका साइज सेट वगैरह ना हो। तो यहाँ पर विड्थ वाले ऑप्शन में आपको तीन सौ डाल देना है और हाइट वाले ऑप्शन में आपको चार सौ डाल देना है। आप देखेंगे फोटो का साइज और ज्यादा कम हो चुका है, यहाँ पर सोलह के बी के आसपास ही फोटो का साइज रह गया है। आप चाहें तो यहाँ पर राइट साइड में लेकर जाएंगे इसको तो फोटो का साइज बढ़ा सकते हैं। मैं यहाँ पर तीस के बी के आसपास कर लेता हूँ। लेफ्ट साइड में लेके जाएंगे तो साइज कम होने लगेगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर साइज सेट कर लीजिए। मैंने तीस के बी के आसपास साइज कर लिया है, इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। किसी भी नाम से आप इसको सेव कर दें। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर सिग्नेचर सेलेक्ट करेंगे, जिस सिग्नेचर को आप यहाँ पर अपलोड करना चाहते हैं। तो ये रहे मेरे सिग्नेचर। सिग्नेचर के केस में दोस्तों आपको यहाँ पर पाँच से बीस के बी के बीच में साइज रखना है। तो मेरा साइज थोड़ा सा ज्यादा हो रहा हो, चाहे कम भी हो रहा हो तो भी आप क्या करें, यहाँ पर बेथ वाले ऑप्शन में आप डालेंगे पाँच सौ और हाइट वाले ऑप्शन में आप यहाँ पर ढाई सौ या फिर तीन सौ कुछ भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर तीन सौ डाल देता हूँ। आप देखेंगे सिग्नेचर का साइज यहाँ पर पंद्रह के बी के आसपास हो चुका होगा। कम ज़्यादा आप यहाँ पर से कर सकते हैं। मैंने वापस से पंद्रह के बी के आसपास कर लिया है। इसके बाद मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। किसी भी नाम से आप इसको सेव करते हैं। अब डॉक्यूमेंट के केस में मैंने आपको बता ही दिया दोस्तों, सभी के डॉक्यूमेंट का साइज आपको सेम रखना है। तो यहाँ पर मैं एक डॉक्यूमेंट का आपको साइज वगैरह सेट करना सिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं एक फाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ, सैंपल फाइल, इसको मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों डॉक्यूमेंट के केस में आपको यहाँ पर विड्थ में डाल देना है पाँच सौ उसी तरीके से, और हाइट में डाल देना है सात सौ। आप देखेंगे आपके डॉक्यूमेंट का साइज यहाँ पर सड़सठ के बी के आसपास या फिर सत्तर के बी के आसपास हो चुका होगा। आपको बीस से सौ के बी के बीच में इसका साइज रखना है। अगर नहीं हुआ हो तो आप यहाँ पर से लेफ्ट राइट करके साइज सेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सत्तर के बी के आसपास कर लिया, इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। किसी भी नाम से आप इसको भी सेव कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों इसी तरीके से आप यहाँ पर अपना टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप Marksheet वगैरह को इसी तरीके से सेट कर सकते हैं। जाति प्रमाण पत्र, मूल निवासी वगैरह का भी साइज इसी तरीके से सेट कर सकते हैं और इन सबको अपलोड कर सकते हैं। आपको कोई भी प्रॉब्लम वगैरह नहीं आएगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम या समस्या आ रही है डॉक्यूमेंट अपलोड करने से रिलेटेड या फिर इस फॉर्म में दूसरी चीज़ों से रिलेटेड, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कोशिश करूंगा आपके कमेंट्स और मैसेज का रिप्लाई करने की। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया था एक ऐप की जानकारी जिससे आप अच्छा खासा कमीशन निकाल सकते हैं। तो अगर आप उस ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है।